हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं हूं Sunita, viral recipe check channel में आपका स्वागत है। तो आज हम फिर tasty tasty yummy yummy laddu बनाकर तैयार करेंगे। इसे भी हम सिर्फ सा पाँच मिनट में ही बनाएंगे, तो जो खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगेंगे। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गुड़ लेंगे और इन्हें इसे अच्छे से क्रश कर लेंगे। सारे गुड़ को क्रश नहीं करेंगे, आधे गुड़ को अच्छे से क्रश कर लेंगे। गुड़ को अच्छे से क्रश चाकू से क्रश कर लीजिए। आप चाहे तो इसे मिक्सी में पीस सकते हैं, लेकिन इस मिक्सी में ये पानी छोड़ने लग जाएगा, इसलिए हम इसे चाकू से अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चूरमे के लड्डू बनाए चार गरम गरम ताज़ी रोटियाँ लिए, इनके अच्छे से इस तरह से टुकड़े कर लेंगे। तो हम नॉर्मल रोटी जो घर में बनाते हैं वही बनाकर मैंने यहाँ पर चार रोटियों को ले लिया है। तो अब हम इन्हें मिक्सी जार में डाल देंगे और अच्छे अच्छे से इसका एक बारीक पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम एक बाउल लेंगे और बाउल में हमने जो रोटियों का पाउडर बनाया था वो इसके अंदर डाल देंगे। और उसी के साथ अब हम इसमें जो हमने गुड़ क्रश करके रखा था वो गुड़ हम इसके अंदर डाल देंगे। एक बार थोड़ा डालेंगे, उसके बाद इसे हाथों से अच्छे से मिला देंगे। तो आज हम गुड़ और चूरमे के टेस्टी से लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। लड्डू गणपति जी को बहुत ही पसंद है, है उनका फेवरेट लड्डू है, तो उनके लिए स्पेशल churma ke laddu बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही कम सामान के साथ और बहुत ही कम घी के साथ हमारे लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें देसी घी डालेंगे। तो मैं यहाँ पर लगभग तीन चार चम्मच के करीब घी डालूंगी। तो मैंने घी डालने वाला ये ये लिया है, इससे मैंने सिर्फ डेढ़ चम्मच घी डाला है बड़े वाला। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसके लड्डू बनाएंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसके tasty tasty yummy yummy laddu बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चूरमे के लड्डू बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको बहुत ही आसान लगेगा और आप सिर्फ पाँच मिनट में गणपति के लिए भोग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लड्डू हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से बनकर तैयार है। देखिए गोल गोल यमी यमी लड्डू बन चुके हैं। तो इसी तरह से हम सारे लड्डू बनाएंगे। तो इसे थोड़ा सा डिज़ाइन देने के लिए मैंने यहाँ पर नारियल के बुरादे को क्रश करके रख लिया है, तो इसके ऊपर इसे लगा देंगे। तो ये हमारा टेस्टी और yummy laddu बनकर तैयार है। तो अब हम इसे क्या करेंगे कि एक प्लेट में अलग रख देंगे।
तो इसी तरह से हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमारे टेस्टी से यमी से churma ke laddu सिर्फ पाँच मिनट में बनकर तैयार हो गए। मैं फोड़ कर दिखाती हूँ इनका कितना अच्छा टेक्सचर आया है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो thank you, bye bye. फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। गणपति बप्पा मोरया।